साथियों नमस्कार, बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल RK business point में। आज मैं आपको मैक्रोनी और पास्ता business के बारे में बताऊंगा और बहुत ही सरल तरीके से बताऊंगा। ना ही मैं आपको ये कहूंगा कि कोई आप बहुत भारी भरकम मशीन लगा लीजिए या आप कोई बहुत बड़ी पैकिंग मशीन लगा लीजिए, ना ही मैं आपको ये कहूँगा कि कोई आप बहुत तगड़ा इन्वेस्टमेंट कर लीजिए। साथियों, वैसे तो मैक्रोनी का business कई लाख रुपए से स्टार्ट होता है, इसमें 20-25 लाख रुपए तक लगाना पड़ता है, लेकिन आज मैं आपको जो तरीका बताऊंगा बहुत ही कम पूंजी से आप इस business को स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर मैं ये कहूँ कि आप इस business को सिर्फ 100 रुपये में स्टार्ट कर सकते हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ा है, बिल्कुल सही पढ़ा है। हमारे बहुत सारे मित्रों का कमेंट आता है कि सर मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं हैं, मैं बेरोज़गार हूँ, कॉलेज से निकला हूँ, हमारे घर की आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है कि मैं कोई business कर सकूँ, मुझे कोई नौकरी भी ढंग की नहीं मिल रही है। बहुत सारी महिलाओं का भी कमेंट आता है कि सर मैं हाउस वाइफ हूँ, मुझे कोई ऐसा business बता दीजिए जो कि मैं घर पे रहकर कर सकूँ और अच्छे पैसे कमा सकूँ। तो हमारी आज की वीडियो उन सभी के लिए है जो इस तरह का कमेंट करते हैं। ना ही आपको बहुत ज़्यादा पूंजी लगानी है, ना ही आपको बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे होने की ज़रूरत है। बस आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारी आज की वीडियो आप ज़रूर देखना। अगर आप बेरोज़गार हैं, कोई काम धंधा करना चाहते हैं, अगर आप business स्टार्ट करना चाहते हैं, आप नौकरी नहीं करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप शुरू से लेके एंड तक देख लीजिए। उसके बाद आप कमेंट बेशक कर देना कि सर आपके business आइडिया में दम नहीं था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो भी आप कमेंट करके बताना। सिर्फ 100 रुपये आपको लगाना है, ना ही आपको कोई मशीन खरीदनी है, ना ही आपको कोई दुकान गोदाम खरीदना है। मैं आपको सिर्फ 100 रुपये में ये business स्टार्ट करना बताऊंगा। आप पूरी वीडियो देख लेना, आपका कितना घाटा हो जाएगा 100 रुपये का ना। अगर आपका business नहीं चलता है तो मनी बैक गारंटी मैं आपको देता हूँ। साथियों, हमारा जो प्रयास होता है ऐसे ही छोटे छोटे business आइडिया आप लोगों को बताने का प्रयास होता है कि अगर आपके पास पूंजी नहीं भी है तो भी आप business स्टार्ट कर सको। business करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसे की आवश्यकता नहीं होती है, सिर्फ आपको सीखना पड़ता है। दोस्तों, हमारे आसपास business भरे पड़े होते हैं, बस हमें अपना दिमाग लगाने की ज़रूरत होती है, हमें उसको ऑब्जर्व करने की ज़रूरत होती है। हम सभी लोग घूमते रहते हैं, business करने वाले business कर रहे हैं, लेकिन हम उस चीज़ को कैच नहीं कर पाते हैं। साथियों, मेरे पास ये मैक्रोनी है, मैं आपको दिखाता हूँ। आप सभी मैक्रोनी खाते होंगे, हमारे आपके सभी के घरों में ये मैक्रोनी इस्तेमाल होती है। इसको बच्चे भी बड़े प्रेम से खाते हैं और बड़े भी इसको खाते हैं। इसी तरह से पास्ता भी होता है। इसका रिटेल प्राइस इस समय मार्केट में जो चल रहा है वो 55-60 रुपये पर केजी का चल रहा है।
अगर आप india mart से इसको होलसेल में मंगवाएंगे तो ये आपको 38 रुपये पर केजी के हिसाब से मिलेगा। मैं आपको फोटो दिखा रहा हूँ, आप देख लीजिए, ये india mart का प्राइस है, ये आपको 38 रुपये केजी मिल जाएगा। और दूसरा मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आपको 40 रुपये केजी मिल जाएगा। और तीसरा मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये भी आपको 40 रुपये पर केजी के हिसाब से मिल जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप अगर 25 किलो भी खरीदेंगे तो 25 किलो का कट्टा आपके घर पे आ जाएगा, बैठे बैठे आपको मिल जाएगा। आपको स्टार्टिंग में मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप 25 किलो खरीद के इस business को स्टार्ट करिए। आप अपनी होलसेल की मार्केट में जाइए, वहाँ से सिर्फ आप 2 किलो मैक्रोनी या पास्ता खरीद कर लाइए। जैसे मान लीजिए इसका india mart पे 38 रुपये या 40 रुपये होलसेल का प्राइस है। आप अपने आसपास अगर जाएंगे, वहाँ पे तलाश करेंगे, होलसेलर से बात करेंगे, मुझे मैक्रोनी और पास्ता होलसेल में ख़रीदना है, आप क्या भाव मुझे देंगे। होलसेलर आपको 40 या 45 रुपये केजी के हिसाब से ये दे देगा। आप वहाँ से सिर्फ 2 केजी पास्ता और मैक्रोनी परचेज करके ले आइए। और आपको मार्केट से छोटे छोटे ट्रांसपेरेंट पाउच परचेज करके लाना है। आप बहुत ज़्यादा मत खरीदिए, सिर्फ आपको 25-30 ट्रांसपेरेंट पाउच या आप 250 ग्राम खरीद लीजिए। 250 ग्राम आपका कितने का हो जाएगा, 25-30 रुपये में आपको 250 ग्राम ये ट्रांसपेरेंट पाउच मिल जाएगा। आप उसको अपने यहाँ लेके आइए और सारे पाउच में आपको 100-100 ग्राम ये मैक्रोनी और पास्ता फिल करना है। आपके एक पाउच की जो लागत आएगी वो 4 रुपये आएगी। मैं ये कहता हूँ कि आपके थोड़े बाड़े और खर्चे हो गए, आप 5 रुपये पकड़ लीजिए। आप 5 रुपये में इसको तैयार करिए। स्टार्टिंग में आप कोई भी सीलिंग मशीन वगैरह मत परचेज करिए, आप ऐसे ही लेके आइए, पाउच में इसको पैक करिए। आप मोमबत्ती से इसको पैक कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है। आप कुकर में लगा के पैक कर सकते हैं। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप पाउच packing मशीन भी मत खरीदिए। तो इस तरह से आप इसको सारा पैक कर लीजिए और इसको आप मार्केट में लेके जाइए। स्टार्टिंग में आप बहुत बड़ी सिटी में या बहुत स्टैंडर्ड मार्केट में मत जाइए, अपने आसपास की जो लोकल की मार्केट है वहाँ पे जाइए। वहाँ पे दुकानदार को दिखाइए कि ये मैंने 10 रुपये सेल की आइटम तैयार की है, मैं आपको ये 7 रुपये में दे दूँगा। 7 रुपये पर पैकेट के हिसाब से मैं आपको दूंगा। दुकानदार को इसमें 3 रुपये पर पैकेट का प्रॉफिट मिलेगा। आपको कितना मिलेगा? आपने मान लीजिए 5 रुपये इसमें लगाया, आप इसको 7 रुपये में सेल करेंगे, आपको इसमें 2 रुपये पर पैकेट मिलेगा और दुकानदार को 3 रुपये पर पैकेट मिलेगा। 10 रुपये में ये रिटेल में बिकेगा। जो भी आएगा अगर मैक्रोनी पास्ता परचेज करना चाहेगा तो दुकानदार उसको 10 रुपये का ये पैकेट पकड़ा के दे देगा, क्योंकि दुकानदार को भी तौलने की झंझट खत्म रहेगी। दुकानदार अगर तौलेगा तो उसका टाइम ही वेस्ट होगा। अगर कोई भी बच्चा आता है 10 रुपये का पास्ता खरीदना चाहता है या मैक्रोनी परचेज करना चाहता है तो दुकानदार उसको झट से एक पैकेट उठा के दे देगा। 1 मिनट में उसका काम हो गया, 1 मिनट भी नहीं लगे, 1 मिनट में 3 रुपये उसको बचत हो गई। तो साथियों इस तरह से आप इसको पैक करके मार्केट में ले जाइए, एक बार आप स्टार्ट करिए। दोस्तों हमारा उद्देश्य सिर्फ यही है कि अगर आप बेरोजगार हैं, किसी काम धंधे की तलाश में हैं, आपको मैं ऐसा business बताऊं जो कि आप बहुत ही कम पैसे से स्टार्ट कर सको, लॉन्ग लाइफ चलने वाला business हो, जो भविष्यवादी business हो। वो business आज भी चले, कल भी चले और भविष्य में भी उसकी बहुत ज़्यादा डिमांड हो। मैं ऐसे ही छोटे छोटे business ideas आप लोगों के लिए लेकर आता हूं। दोस्तों, हमारे आसपास business ideas भरे होते हैं, हमें दिखाई नहीं पड़ता है। जैसे हमारे घरों में हाउस वायरिंग होती है, उसमें करंट दौड़ता रहता है, लेकिन अगर आप जब तक स्विच को ऑन नहीं करेंगे आपका बल्ब नहीं जलेगा। आप जैसे ही स्विच ऑन करेंगे आपके सारे बल्ब ऑन हो जाएंगे, आपके सारे बल्ब जल जाएंगे। तो साथियों, हमारा भी ये प्रयास है कि मैं आपके दिमाग का स्विच ऑन करूं, जिससे आपका बल्ब ऑन हो जाए और आपको business समझ में आ जाए, आप business स्टार्ट कर सको। साथियों, दुकान पे मैक्रोनी और पास्ता लूज में मिलता है। अगर आप जाएंगे दुकानदार से परचेज करना चाहेंगे तो अगर जो लोकल मिलता है वो लूज में ही खुला मिलता है। तो दुकानदार वैसे ही खुला आपको दे देता है, जो कि वैसे खुला पड़ा रहता है, उसमें दुनिया भर की डस्ट भी लगती है, मिट्टी भी जमा होती है। आप उसको खाएंगे तो आप बीमार भी होते हैं। और अगर आपको कोई ब्रांडेड लेना होगा तो ब्रांडेड तो बहुत ही महंगा मिलता है, वो 100 रुपये 125 रुपये किलो आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप इस तरह से छोटे छोटे पैक बना के मार्केट में ले जाएंगे तो एक तो ये सुरक्षित रहेगा, बिल्कुल हाइजीनिक तरीके से आपने पैक किया है, इसमें डस्ट वगैरह नहीं जाएगी, ये बिल्कुल साफ़ सुथरा आपका पड़ा रहेगा। तो आप इस तरह से अगर पैकिंग करके मार्केट में ले जाएंगे, दुकानदार आपकी चीज़ देखेगा और उसको आपका कॉन्सेप्ट ज़रूर पसंद आएगा, तो वो आपसे ज़रूर परचेज कर लेगा। दोस्तों, एक एक दुकानदार को आप 100-100 पैकेट ये माल सप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने एक दुकानदार को 100 पैकेट माल सप्लाई कर दिया तो आपको 200 रुपये बच गए। इस तरह से आप पूरे दिन में सिर्फ 10 दुकानदारों को पकड़ लीजिए, आप 10 दुकानदारों को ये माल सप्लाई कर दीजिए, 2000 रुपये आपकी डेली की बचत हो गई। 100 पैकेट बेचना कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। 100 पैकेट कितने का हो गया? 700 रुपये का। जो इतना बड़ा business कर रहा है, इतनी बड़ी दुकान लेके बैठा हुआ है, 700 रुपये उसके लिए कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। बस ये चीज़ आप लेके जाएंगे तो उसको आपकी चीज़ ज़रूर पसंद आएगी और वो 100 पैकेट आपसे तुरंत परचेज कर लेगा। धीरे धीरे ऐसे ही आप मार्केट में जाइए, आप ऐसे ही अपना काम करते रहिए। आज आपने 10 दुकानदारों को पकड़ा है, कल आप 20 को पकड़ सकते हैं, 50 को भी पकड़ सकते हैं। दोस्तों, इस आइटम की बहुत ज़्यादा डिमांड है, आप कहीं भी लेके जाएंगे आपकी आइटम तुरंत बिकेगी। आज की तारीख में देखिए हर चीज़ पैकिंग में बिक रही है। जो आइटमें पहले लूज में सेल होती थी उन सब की छोटी छोटी पैकिंग आज की तारीख में आ गई है और हर आदमी उसको बड़े प्यार से खरीदता है, क्योंकि उसको लगता है कि ये साफ़ सुथरा है, पैकिंग में वो आइटम अट्रैक्टिव लगती है। ग्राहक को बेशक 1-2 रुपये फालतू देना पड़े, लेकिन वो दे देता है, क्योंकि पैकिंग में चीज़ें अच्छी लगती हैं, साफ़ सुथरी रहती हैं, तो हर ग्राहक वो आइटम ज़रूर परचेज़ करता है। दोस्तों, मैक्रोनी और पास्ता का business बहुत ही शानदार business है, हर समय इसकी डिमांड बनी रहती है। 365 दिन चलने वाला business है। ये कोई सीजनेबल business नहीं है कि आपका सर्दी में चलेगा या गर्मी में चलेगा। आप कभी भी इस business को स्टार्ट करिए, कहीं भी आपका business ये चल जाएगा। आप चाहे गांव में रहते हों चाहे शहर में रहते हों, एक बार सिर्फ 100 रुपये लगा के आप इस business को ट्राई करिए। मैं आपको 100% दावे से कहता हूं कि ये business आपका ज़रूर चलेगा। अगर आप बेरोज़गार हैं, घर पे बैठे हुए हैं, किसी काम धंधे की तलाश में हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं, आप कुछ करना चाहते हैं, आप इस business को स्टार्ट करिए। अगर आप business स्टार्ट करेंगे, दो पैसे आपके घर में आएंगे, आपके घर का खर्चा चलेगा, आप भी आत्मनिर्भर होंगे। जब आप आत्मनिर्भर होंगे तो हमारे देश की भी उन्नति होगी। एक एक व्यक्ति से ही देश बना हुआ है। दोस्तों, हमारा उद्देश्य यही है कि मैं आपको कोई business सिखा सकूं। मुझे जो भी आता है मैं आपको उसे बेस्ट से बेस्ट तरीके से बताने की कोशिश करता हूं। अगर आप मुझे अपना मानते हैं, बड़ा भाई मानते हैं, छोटा भाई मानते हैं, गुरु, यार, मित्र, दोस्त जो भी मानते हो, तो आप business की लाइन में कदम बढ़ाइए। आप नौकरी वगैरह के चक्कर में मत पड़िए। अगर आपकी गवर्नमेंट जॉब लग जाती है फिर तो बढ़िया है। अगर आपको सरकारी नौकरी नहीं मिलती है तो आप किसी प्राइवेट नौकरी के चक्कर में मत पड़िए, अपना business व्यवसाय शुरू करिए। तो दोस्तों, ये रही हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।